आधनिय राश्पती जी के अभिभाशन की चर्चा में भागिदार बनने के लिए उपस्तित हुआ हूँ और मैं आधनिय राश्पती जी के भाशन को मेरी तरफ से आधर पुर्वक्त धन्यवाद भी देता हूँ अभिनंदन भी करता हूँ अधनिय सभापती जी ये पचतरवा गणतंतर दिवस ये अपने आप में एक महत्रपुन मैल्स्टोन है और उस समय समिधान की आत्रा के इस महत्रपुन पड़ाओ कर राष्पती जी का भाषन उसका एक एक एतिहासिक महत्रप भी रहता है और उन्होंने अपने भाषन में भारत के आत्मयुस्वात की बात कहीं है भारत के उजबल भविश्य के प्रती विश्वास को प्रगट किया है और भारत के कोटी कोटी जनों का जो सामर्त है उस सामर्द को बहुती कम शब्दों में लेकिन बहुती शांदार तरीके से देश के सामने सदन के मार्द्यम से प्रस्तुत किया है मैं राष्पती जी के इस प्रेरक उद्वोधन के लिए और राष्ट को दिशा अंदर देश के लिए अलेक प्रकार से विक्षीद भारत के संकत को सामर्थ देने के लिए रज़े से बहुत बहुत आभाय व्यक्त चर्चा के दर्म्यान अनेक मान्य सदेशों ने अपने विचार रखे है और चर्चा को सम्रुद्द करने का अपने अपने तरीके से प्रयास भी किया इस चर्चा को सम्रुद्द करने के प्रयास करने वाले सभी आदर ये साथ्वों का भी मेरे देशे आभायर व्यक्त करता हूं अभिनन्दन करता हूं कुछ साथियों के लिए आलोचना करना कड़ी बाते करना यह उनकी मजबूरी थी उनके प्रतिवी मैं संबेदनाय प्रकट करता हूं मैं उस दिन तो कहनी पाया लेकिन मैं खर्गेज जी का विशेश आभार प्रकट करता हूं बहुत ध्यान से सुनदाता खर्गेज जी उस दिनगा है और ऐसा अनदाया ऐसा अनदाया ऐसा बहुत कम मिलता है लोगसभा में तो कभी भी मिल जाता है लेकिन आज कल वो दूसरी ड्यूटी पर है तो मनोरण जिन कम मिलता है लेकिन लोगसभा में मनोरण जी जो कमी हमें खल रही है उस दिन आपने पूरी कर दी और मुझे प्रसंता इस बाट की थी कि माने खरगे जी काफी लंबा और इंताहां बजे से इसांती से बोल बहते समय भी काफे लिया था तो मैं सोच रहा था कि अज्छानी मिली कैसे एकना असारा बोलने के अज्छानी मिली कैसे अज़ बैस सोच तो रहा था लेकिन बाद में मेरे ध्यान में आया कि दो स्पेशल कमांडर जो रहते नों उस दिन नहीं थे और इसलिए भावत भरपूर फाइदा स्वतंत्रदा का आदनिया खड़की जी ने उठाया कि मुझे लगता है कि उद्दिन खरगे जी ने सिनेमा का एक गाना सुना होगा ऐसा मोका फिर कहां मिले और खरगे जी भी खरगे जी भी एंपार नहीं है कमांडर नहीं है तो चोके शके मारने में मजा आ रहा था उनको कि लेकिन एक बात खुशी कि रही है कि उन्होंने जो चार सो सीट अंडिये के लिए आशिर्वाद दिया तो कि और मैं कि अरवे जी के रहे है कि आशिर्वाद को आपके आशिर्वाद मेरे स्वराखों पर कि अब आपको आशिर्वाद वाफिक लेना तो ले सकते हैं कि एक खबाट तो आ गया है आधनिया सभापती जी मैंने आधनिया सभापती जी मुझे मुझे पिछला पिछले वर्स का वो प्रसंद बराबर याद है उस सदन में हम बैठते थे और देश के प्रधान मंत्री की आवाज को गला गोंटने का वर्पूर प्यास किया रहे हम बड़े धैरिये के साथ बड़ी नमता के साथ आपके एक एक शब्दों को सुनते रहें और आज भी आम ना सुनने की तायरी के साथ आए हैं अजया प्राश भी आपके लूए घूए हैं अजया नमता के साथ आपके एक एक शब्दों को सुनते एक शब्दों का रहें झाल